बड़ी दुख की बात है, mithun chakraborty जैसे को ऐसे नेता हमारे देश को नहीं चाहिए। मुसलमान और हिंदू भाइयों का दिल हट।
mithun chakraborty के भड़काऊ भाषण पे नदीम खान ने रिप्लाई दिया। जैसा कि आप नदीम खान को अच्छी तरह जानते होंगे, इन्होंने सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा छाए हुए, कई सारे उनके इंटरव्यू वायरल जा रहे हैं lawrence bishnoi को लेके। लेकिन ऐसे में आपसे बता दूं, एक इंटरव्यू के अंदर mithun chakraborty के बारे में उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने क्या बोला, आप सबसे पहले ये वीडियो देख लीजिए।
है mithun chakraborty का।
अरे यार वो तो यार एक अलग।
अमित शाह के सामने जो होम मिनिस्टर है, जो देश चला रहे हैं, उनके सामने बोल रहे हैं ऐसा, तो आप उस पर क्या बोलना चाहोगे? क्योंकि फिर माहौल तो खराब।
देखिए, बड़ी दुख की बात है, national security and anti corruption crime preventive brigade से ऑल इंडिया ऑर्गेनाइजर मैं नदीम खान, एक ह्यूमैनिटीज एक ह्यूमन राइट्स के नाते मैं कहना चाहूँगा कि अगर समाज में पॉलिटिशियन ही अगर जनता का वोट लेकर के या जनता के वोट के लिए mithun chakraborty जैसे को हमारे हिंदुस्तान के गृह मंत्री साहब अमित शाह साहब के सामने ओपन चैलेंज चाहे हुमायूं करता है या mithun chakraborty करता है, तो दुर्भाग्यपूर्ण है, ऐसे नेता हमारे देश को नहीं चाहिए। मिथुन जैसे और हुमायूं जैसे जो ये कह दे कि हम काट के गंगा में डालेंगे और जो ये कह दे कि हम काट के दफना देंगे, इन दोनों को जेल में डालो, एट्रोसिटी के तहत केस लगाओ, क्योंकि मुसलमान और हिंदू भाइयों का दिल अटके। ये गलत है। इतने बड़े मिनिस्टर के सामने उनको ये बात बोलनी नहीं चाहिए थी, उनकी टिकट उनको छीन करके उनके मुंह पे मारनी चाहिए थी, उनको मन से उतार के भगा देना चाहिए था।
पर वही एक जगह तो अकबर ओवैसी है, वो बोल रहे हैं पंद्रह मिनट, और दूसरे नितेश राणे। तो आप लोग क्या बोलना चाहोगे कि हिंदू मुस्लिम क्यों हो रहा है, मतलब ये लोग क्यों कर रहे हैं अभी ज़्यादा?
कर्म की राजनीति तो इन नेताओं ने कभी की नहीं, क्योंकि कर्म इनके पास है नहीं। क्योंकि जो विल पास होता है और जो यादी यादियां पास होती है, जो विल पास होता है, जो यादियां पास होती है, वो इनके घर बनने में, इनके जाती खर्चे में और इनके बड़ी बड़ी गाड़ियों में, इनके रसूख में जाता है। और शहर से ये एमएलए एमपी मिनिस्टर बनते हैं, शहर में लाख रुपए का काम करा के दस करोड़ अपने घर में लगाते हैं। ये वो लोग हैं, इनके पास बताने के लिए कर्म नहीं है, सिर्फ धर्म है। कर्म नहीं है, सिर्फ धर्म है। हिंदू मुसलमान है, सिख ईसाई है, जय भीम है, यही है इनके पास। तो आने वाले वक्त में इसी पर ही राजनीति होगी और हो रही है। ये सब ढकोसली बातें और ये सब झूठे इंसान है। जय।
हाँ, तो आपने नदीम खान का वीडियो देखी लाऊंगा जहां पे नदीम खान ने mithun chakraborty को रिप्लाई देते हुए क्या बोला। उन्होंने डायरेक्ट ये बोला कि ऐसे नेताओं के खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई होना चाहिए और ऐसे को टिकट भी नहीं देना चाहिए। बेशक चाहे वो मुस्लिम नेता हो, चाहे वो हिंदू नेता हो, किसी भी समाज के खिलाफ कुछ बोलता है गलत तो ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होना चाहिए, क्योंकि ऐसे नेताओं की वजह से दूसरे नेताओं को बढ़ावा मिलता है। उनको ये लगता है कि भाई कुछ नहीं होता है, किसी के भी खिलाफ बोलो, हिंदुओं के खिलाफ बोलो, मुसलमानों के खिलाफ बोलो, तो इसके वजह से जो दूसरे नेता है उनको एक ताकत मिलती है। तो अगर ऐसे नेता को पहले रोक देंगे तो शायद आगे किसी नेताओं को ऐसी ताकत ना मिलेंगी और जिसकी वजह से माहौल ख़राब नहीं होगा। चाहे वो मुस्लिम नेता हो, चाहे वो हिंदू नेता हो, ऐसे नेताओं को सख्त से सख्त उन पर कार्रवाई होना चाहिए। और कहीं ना कहीं ऐसे अल्फाज नहीं बोला जाए किसी धर्म के खिलाफ, किसी धर्म गुरु के खिलाफ या किसी मानने वालों के खिलाफ, उस पर सख्त कानून बनना चाहिए। क्योंकि अगर ऐसे ही चलते रहेगा तो फिर समाज और माशरे के अंदर जिस तरह से नफरतें फैलेंगी, इसका सामना सबको करना पड़ेगा। तो ऐसे नेताओं के साथ सख्त कार्रवाई होना चाहिए। इसी पर आपका क्या बोलना आप मुझे कमेंट करके बताइए और इसी के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें, ज़रूर फैलाता है कि लोगों तक ये वाली इन्फॉर्मेशन पहुँचे।